करने के बाद आज हम यहां बिजुनोर इलाके में आए हैं जो गाउव है तंडा माईदास एक गाउव है और यह तंडा माईदास में क्यूं आया हूँ अपसे 14 महने पहले आपने एक ओडियो सुनी होगी जिसमें एक मुशरफ नाम का वेक थी अपने दोस्त को फोन करता है कोल उसके आखरी कोल होती है बोलता है मोनु भाई मेरे बच्चों का ख्यार लखना मेरी हमारे फैमिली का ख्यार लखना आपने सुना भी होगा क्योंकि एक दिल्ली में एक हाथसा हुआ था और हाथसे में करीबन 43 लोगों की मौत हुई थी जिसमें से एक मुशरफ था मुशरफ की लाश ही इस गाव में आई है जस्ट मेरे पीछे उनकी मां खड़ी आप देख सकते हैं उस फैमिली से हम मिलेंगे और हम से जो मदद होगी हम करेंगे दिल्ली गौवर्मेंट ने भी मदद के लिए कहा था लेकिन अब तो कोई मदद नहीं आई लेकिन आप इसके इलाके में बाड़ा हिंदुराव के इलाके में एक फैक्टरी में आग लगती है उसमें तगरीबन 20-25 लोग 43 लोग मारे जाते हैं जो मजदूर थे जो सिलाई का काम करते थे शोर्ट सर्कृट से वो एक हासा हुआ था लेकिन इसमें सबसे जोड़ देने वाली बात वाल हुई थी वो एक ओडियो थी वो शायद ओडियो आपने सुनी भी होगी एक एक मुशर्फ एक लड़का था जो वहां काम करता था उसने एक अपने दोस्त को जो की मौनू अगरवाल के नाम से हैं उनको फोन किया था कि मौनू भाई मैं जा रहा हूँ इस दुनिया से म मौनू भाई मेरा ख्याल लखना मेरे बच्चों अख्याल लखना आप समझ सकते हैं कि उसने किसी मुस्लमान भाई पर विश्वास नहीं जाता है उसने उस बंदे पर विश्वास जाता है जो उसके साथ हमेशा से हमेशा से उसके साथ में रहा है वही मौनू अगरवाल हमा तो कैसे थोड़ी सी बताइए आप बस अकेला परिवार में वो अकेला ही कमाने वाला था जो मुसरफ के अब्बू थे वो मुसरफ से एक साल पहले इस पैर हो गए थी उसका बेटा है यह नो साल का जिए और तीन बेटिया है उसके बेटे से सब चोटी है घर में कोई करने वा अचे है माता अम्मी है माता है वो खाट बुल लेती है जो भावी है हमारी मुसरफ की वाइफ वो थोड़ा सिलाई कर लेती है तो उससे थोड़ा परिवार का अरग गाओं के हिसाब से यह तो है नहीं कि ज्यादे इनकम हो तो आप देखी रहे है कंडिशन जैसी भी है यह जो मुशरफ छोड़के गयादा सिर्फ वही कंडिशन है जी जी मुशरफ का लास्ट को आपको मैं मैं यहां पर मोनु भाई को रोके वह रिकोर्डिंग आपको सुनाना चाहूंगा आप वह बार रिकोर्डिंग सुनिए और ओडियो सुनिए वह कि किस तरह से नोने मोनु भाई को कहा के मोनु भाई मेरे मेरे परिवार का ध्यान रखना सुनिये तो वह बहुत है जाँ फटे खत्रम होने वाला आज में आज लगने वाली यहां लेग तो बहुत है को मोनु से नंबर ने लिए वो जो मुटकर गूर जाल यहां इसम कबर रवा बागना करी रास्ता अलग लखे है।ろ। दिली ़ुके छिलने के लगहाँ। भागने की के लोल फेट कग रास्ताव को थेुढ है। सब खाए-फुलः। दिली सब्सक्राम से ओमुटो राश्तार हो। वोहाँ आप होगा थे का थेसम मेरे बागहां। तो कहातो है।रु आफ है। हाँ भाई यहाँ पाग यहां अनिकलना कर देश्टार्य सफ दो सोच को पूर का है मुस्ही मूर नहीं पता नहीं देख तो तो चैनलना का शली अन दीट आ रह रहे है तो निकलना कहे भाज तो नहीं है Сवск डरिग ल सकता है यह कुछ नहीं और याग परनिशने घ्षामी तो कुछ में मोनुबस परनिशन गोचे, आट ज्पिधन में अरे आतरफित, ऺोड़या है मुट रमचे, पहने पर गोड़ना चुछ याटो कुछ टो करने ही है थाल, जिर मिम अलए याट JIMुव आओ लिद लिद में? तो मुनु भाई ये कोल आए थी लास्ट क्या कहा था इसने मुशरफ ने सुना और फिर भी आप मैं आपके मुँ से सुनना चाहिए उस दिन इतिफाक रहा है जान की मेरा मोबाइल मेरे पास नहीं रहता है मैं मेरे मेरे पास ठाग रहे देते हैं जब मैं सो जाता था इतिफा मेरे पास रहा है आप फोन फोई लगब सबस्टाने के बाद पाली घंटी जब बजी तो मैं पेली गंटी में रिसीव हो गया फोन प्रिकोटिंग भी डिए मेरे मोबाइल में और वो कह रहा था कि आग लग गई मेरे समझ में कुछ नहीं आ रहा था क्योंकि मैं नीद में और कुछ देर तो मैं यह कहते रहा है कि क्या हुआ क्या से हुआ पुले आग लग गई मैं वाज बचने का नहीं हूँ मनने वाला हूँ मेरे बच्चों का ध्यान अखना मगा बहाग महाँ से मैंने पते रही उसे जो जितना मुसे क्योंकि आप जान सकते हैं कि एकदम से फोन करना और सो के दिमाग मेरा भी काम नहीं कर रहा था और मैं बेवस था कि मैं उसे बचाने के लिए साइथ कुछ कर पाता मगर मैं कहीना कहीं मजबूर था कि अपने दोस्त को नहीं बचा पाया मैंने उसे दौरे रिटर में फोन किया एक बार तो फोन पर बात हो गए ती आपने सुना होगा एक इमामुदीन जी थे जिनके हो काम करता था पहले उनके पांच है रुपे थे उन्हें उदाल लिये थे पहन की साधी करी थी उसमें साधी में उदाल लाया था तो वो तो मरतेवे भी बता रहे थे कि पांच जार पर दे देना हाँ वो कि वो पैसे मत आप पैसे दे देना वो पैसे हमने दे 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 उनके हैं तो उसके इमानदारी पे या उसके आपने पूरे हंदोस्तान ने फुरे आल वर्ड ने उसके peroडिंग MICHसी कोई बहाति नी किसी प्रकार से हमारे घाओं बल्ड है सब लोग मिलजुल करहते हैं मैं आप से वह कहा हमारेग्सिका में और म मुझे पता हुता दर कब आ रहा है कब जा रहा है क्या बीश सकती है एक मा पे अब देख सकते हैं कितने सालों के मैं मा देखो हम भी नहीं चाहते कि आपकी बेटे की बात आपके सामने आए लेकिन मैं यह चाहता हूँ सुनिये मैं चाहता हूँ कि लोग आपकी मदद करें क्योंकि अभी तक तो मैंने खाले ने कोई मदद ने करी इनकी तो आप मतलब यह घर जा के चरपाई बुनती है कोई होता है अगर डाल जा हमारे आपकी घर डाल जाते हैं है मुंदों में बैट और बहुसलाई कर ले कोई कुछ नहीं है कि बैटा था है जार बैटे उसे पहले चोड़े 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 चले गए थे नहीं मैं समझ सेकता हूं जिस मा के पांच बैटे हो और पांचों में से आज एक भी इस दुनिया में नहीं जब इस मा को सहारे की जरूरत थी अपने बैटे की अल्ला ने वो भी ले लिया इनके शोहर का भी इंतिकाल हो गया चोड़े चोड़े यह निके ये मुशरफ के बच्चे है छोड़े-चोड़े मुशरफ के तीन लड़की है एक लड़का है यह चार बच्चे यह तीन बेटियां है यह बीटा है बड़ा बेटा है किया ना मेट आपका शैयर सेफ छोटी छोटी तीन बच्चे हैं और सबसे बड़ा सबसे बड़ा घर में जो मर्द है इस वक्त यहीं है तो बच्चे मांगते होंगे आपसे डिमांड भी करते होंगे कुछ चाहिए है कुछ जाहिए परशानना हुआ आप कितने परशान कमा लेते हैं कितने में मैंने में 4000 बांद आयते है दो हजार बिन होते हुए तो यह इम्राना है जो कि मुश्रफ की वाइफ है और कि अंदर से इनका दिल कितना रो रहा है छोड़े चोड़े तीन, चार बच्चे हैं, तीन बेटियां है, इन की जिम्मेदारी है, एक बेटा है उसकी जिम्मेदारी है, इन बच्चों ने तो, होज भी नि समाला होगा, यह बच्चे तो धंक से पहचाँते भी नहीं होगे, भेन, परशान नहओ, इंशाल habit यिह जो इखूआ तैका आसटी उन्हें है अ कहिए नहीं हंच झाल हो मैं नहीं मत भिब आंग सब्सक्रीन नी चाहता हो कि आपका जो दर्द ना वो दूनिया दिखे making the love you the Earth कि आप कुछ कहना चाहती है आप यह बताई है तो कुछ कह के ते आप तो जह से मुझरफ के बैंद आउंगा बच्चों के लिए कुछ लाउंगा इस राजी कुछ बात हुई थी क्या बोलके ले थे ऐसी बच्चों के लिए सामान लान कोई क्या है अगरते कपड़े और सामान इनके लिए मुबाइल भी लाकर दिया अपके कह रहे तो अब बड़ है ना मैं इसके काम कर रहे होंगे हैं तो इसलिए ना उठाए हम इनके बाद में कर लेंगे फिर करा ना आपको पता में था गए ये को लाश्ट हो लोगी जब सरकार साथ ने देती ना तो हमारा फर्ज बनता है कि हम हम आके ऐसे लोगों की मदद करें इस लोगों का एक एक एस लोगों की बढ़ चड़ करें मदद में हिस्सा लें मुझसे जो मदद होगी मैं करूंगा इंशालाओ ठीक है ना कैना बहें आपकर खड़े जाओ आओ क्यानम बदाया इम्राना इम्रान में मैं भाई समझे लो तुम्हारे ये 5,000 रुपे हैं रख लो ये 5,000 रुपे मेरी तरफ से हैं बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगते है तो मैंने वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमिट कीजिए और बस ऐसे ही लोगों क खिद्मत करते रहें और जाला जाला शेयर कीजिए वीडियो को जिससे जाला जाला इस फैमिली की मदद होते है थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया